I welcome you all my dear student to my channel Ingenious study. आज हम पढ़ेंगे स्टडी टूर फोर क्लास सिक्स की जो बुक है स्टूडेंट माई English बुक सिक्स, उसका चैप्टर नंबर हम देखने वाले हैं four point one, the nightingale and the nobleman. Student यहाँ पर जो Nightingale लिखा है इसका मतलब क्या होता है, एक बर्ड होती है, बुलबुल कहते हैं उसको हिंदी में, है ना, वो, और एक नोबल मैन। नोबल मैन का मतलब होता है समाज में जो उच्च दर्जे वाले लोग होते हैं ना, हाई रैंक के लोग जो पर्सन होते हैं उनको बोलते हैं, जो काफ़ी जिनकी इज्जत होती है, रिस्पेक्ट होती है, बहुत पैसे वाले होते हैं, है ना, उन्हें बोलते हैं नोबल मैन, ठीक है। तो एक Nightingale, एक बुलबुल और एक नोबल मैन की ये स्टोरी आज हम देखने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट। देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ सीखने वाले हैं। Okay, a nobleman in a far away land once caught a nightingale and put him in a cage. एक नोबल मैन होता है स्टूडेंट, है ना, फार अवे लैंड का मतलब होता है दूर किसी स्थान पर, है ना, किसी दूरस्थ दूर किसी लैंड पर, है ना, एक बार क्या करता है, पकड़ लेता है वो किसको, एक Nightingale को, और उसे क्या कर देता है, वो पिंजरे में डाल देता है, एक नोबल मैन, ठीक है ना। फिर क्या होता है स्टूडेंट, देखो, no bird like to be shut up in a cage, है ना, कोई भी बर्ड ऐसी नहीं होती स्टूडेंट, देखो, no bird like to be shut up in a cage, कोई भी बर्ड पसंद नहीं करती किसी पिंजरे में रहना, ठीक है ना। इसीलिए क्या हुआ कि the nightingale began to plead, जो Nightingale थी उसने क्या कर दिया, रिक्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, कुछ कहते हुए, है ना, कुछ बोलते हुए कुछ रिक्वेस्ट कर रही है, और क्या कह रही है वो, देखो, प्लीज़ सेट मी फ्री, मुझे क्या कर दो, आज़ाद कर दो, मुझे फ्री कर दो। If you let me go, अगर तुम मुझे जाने दोगे, I will tell you the secret of happiness. Nightingale क्या बोल रही है नोबलमैन से, अगर तुम मुझे आ जाने दोगे ना, मुझे क्या कर दो, आज़ाद कर दो, अगर if you let me go, अगर तुम मुझे जाने दोगे तो मैं तुम्हें क्या बताऊंगी, खुश रहने का जो राज होता है, सीक्रेट जो होता है हैप्पीनेस का, वो मैं तुम्हें बताऊंगी, ठीक है। The nobleman was rich but not happy, वो जो नोबल मैन था वो रिच तो था, अमीर तो था, पैसे वाला था, बट not happy, लेकिन वो खुश नहीं था स्टूडेंट, ठीक है। He wanted to know the secret of happiness, वो जानना चाहता था कि क्या सीक्रेट है हैप्पीनेस का, है ना। So he let the bird go, इसलिए उसने बर्ड को जाने दिया, ठीक है, उसे छोड़ दिया, ठीक है। फिर क्या होता है, लिसन सेड The Nightingale, जैसे ही उसने बर्ड, बर्ड को छोड़ दिया तो Nightingale क्या कह रही है, लिसन, ऐसा कह रही है Nightingale, this is the secret of happiness, ये है हैप्पीनेस का सीक्रेट, ये है, क्या है, never cry over spilt milk and never trust idle words. क्या है सीक्रेट हैप्पीनेस का, कि never cry over spilt milk का मतलब क्या है, अगर कोई आपसे कुछ हो गया, गलती हो गया, तो उसके लिए पछताओ मत, है ना। जैसे दूध गिर गया मान लो, तो उसके लिए आप क्राई मत करो, रो मत, अरे गिर गया, मतलब कहने का मतलब एक एग्जाम्पल है यहाँ पर।
इसका मीनिंग क्या होता है भाई, चिड़िया चुग गई खेत तो अब पछताए होत क्या, ऐसा आपने सुना होगा हिंदी में। जब कुछ आपसे अनहोनी हो गई तो उससे कुछ सीख ले लो, लेकिन उसके लिए पछताते रहने से कुछ नहीं होने वाला है। सही है, आपसे गलती हो गई, पछताने की कोई जरूरत नहीं। और दूसरी चीज़ क्या है, and never trust, never trust idle words. Idle words का मतलब होता है यूजलेस या वेन, यानी फालतू की बातों पर, वर्ड्स, वर्ड पर हमें आइडल वर्ड पर विश्वास नहीं करना चाहिए, है ना। जैसे आपको फ़ोन आ गया, अरे आपको एक ऑफ़र मिला है, दस लाख रुपए मिलने वाले हैं, आपको पच्चीस लाख रुपए मिलने वाले हैं, ऐसा कुछ ऑफ़र चल रहा है, ऐसा करके आपको कोई फ़ोन करता है, आपको चीट करने की कोशिश करता है और आप उसकी बात पर विश्वास कर लेते हैं। नहीं, इन आइडल वर्ड्स पर, यूजलेस वर्ड्स पर कभी भी विश्वास नहीं करना है। और जो इन दो बातों को मान, मान लेगा वही क्या है, हैप्पी रहेगा। यही है सीक्रेट हैप्पीनेस का, ठीक है। ऐसा वो क्या, क्या बोलती है, Nightingale ऐसा समझाती है, ठीक है। आगे देखो, the nobleman didn't think much of the secret. जो नोबल मैन था जो उसने ज़्यादा कुछ सोचा नहीं, है ना, डिडंट थिंक, बहुत ज़्यादा नहीं सोचा, much, didn't think much of the secret, in secret के ऊपर ज़्यादा सोचा नहीं, है ना। This is just a silly, और वो क्या कह रहा है, ही एक्सप्लेन, एक्सक्लेम्ड, मतलब वो चिल्लाते हुए क्या कह रहा है, this is just a silly piece of advice, ये फालतू की सलाह है, है ना। जब भी एडवाइस वर्ड का यूज़ करते हैं तो अ पीस ऑफ एडवाइस बोलते हैं, टू पीसेस ऑफ एडवाइस कहते हैं, direct a advice, two advice, three advice ऐसा कभी नहीं कहते, है ना। वैसे ही जो ब्रेड होती, कुछ वर्ड ऐसे होते हैं स्टूडेंट जिसका प्लूरल हम नहीं बना सकते, है ना। जैसे कि आई एट अ ब्रेड, ये गलत सेंटेंस, आपको बोलना पड़ेगा I ate a piece of bread, ठीक है, I ate two pieces of bread, तो इस टाइप के कुछ वर्ड होते हैं स्टूडेंट। तो वैसे ही एडवाइस के सामने हम अ पीस ऑफ एडवाइस लिखते हैं, ठीक है। ही एक्सप्लेन मतलब येल्ड, ही एक्सक्लेम्ड मतलब उसने चिल्लाते हुए कहा कि क्या बोला है कि ये सब क्या सिली पीसेस ऑफ एडवाइस है, फालतू की सलाह है, ऐसा वो कह रहा है। The nightingale flew a little higher and said, जब उसने ऐसा चिल्लाते हुए कहा तो नाइट, जो Nightingale थी वो थोड़ा सा ऊपर उड़ी, है ना, और कहा too bad you let me go, कितने, too bad you let me go, I have rare diamonds under my wings, now you won't get any of them. देखो Nightingale क्या कह रही है, टू बैड, बहुत बुरा किया तुमने, you let me गो, कि जो तुमने मुझे जाने दिया, ये बहुत बुरा हुआ कि जो तुमने मुझे जाने दिया, छोड़ दिया, है ना। I have rare diamonds under my wings, मेरे जो पंख है ना, पंख अंडर my wings, मेरे विंग्स के अंदर क्या है, बहुत ही रेयर डायमंड्स है, जो कि बहुत कम मिलते हैं, ऐसे डायमंड्स हैं। नाउ अब you won't get any of them, अब तुम्हें उनमें से एक भी नहीं मिलेगा, डायमंड एक भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि तुमने तो मुझे छोड़ दिया, ऐसा वो कहती है, ठीक है।
आगे क्या होता है student, now the nobleman, अब जो द नोबल मैन था was really very angry and very unhappy. अभी तो उतना ज़्यादा वो अनहैप्पी नहीं था, एंग्री नहीं था, लेकिन ये बात सुनने के बाद उसे बहुत पछतावा हो रहा है, है ना, अरे यार मैंने इसे क्यों छोड़ दिया, डायमंड के यहाँ पर कुछ रेयर डायमंड्स मुझे मिल जाते हैं ना, ऐसा करके। नाउ अब जो नोबल मैन था वॉज रियली वेरी एंग्री, अब वो वास्तव में बहुत ज़्यादा एंग्री भी था, नाराज़ भी था और बहुत ज़्यादा दुखी भी था, अनहैप्पी भी था। और क्या कह रहा है देखो, oh no how stupid of me, मैं कितना बेवकूफ़ हूँ। You wicked bird, wicked का मतलब होता है दुष्ट, तुम दुष्ट बर्ड, you nasty bird, तुम इतनी बुरी बर्ड हो ना। Wait till I catch you again, बस वेट करो तुम, जब तक कि मैं तुम्हें पकड़ नहीं लेता, बस वेट करो, है ना। Wait till I catch you again, जब तक कि मैं तुम्हें नहीं पकड़ लेता तब तक वेट करो। ही बिगेन टू वेल, वेल का मतलब होता है विलाप करने लगा, रोने लगा, है ना। ऐसा कहते हुए क्या कर रहा है, विलाप कर रहा है, दुखी हो रहा है ना, पछता रहा है, ठीक है। Don't be so upset my lord said the nightingale. Nightingale क्या बोलती है, माय लॉर्ड मतलब बड़ा रिस्पेक्ट के साथ बोलती है, डोंट बी सो अपसेट, इतने ज़्यादा अपसेट मत हो जाओ, इतने ज़्यादा दुखी मत हो जाओ, है ना। It was kind of you to let me go, it was kind of you, kind का मतलब है दया, ये तुम्हारी दया थी मुझ पर, मुझ पर बड़ी कृपा हुई तुम्हारी, है ना। टू let me गो, कि तुमने मुझे छोड़ दिया, ये, ये तुम्हारी दया का एक परिचय है ना। That's why I gave you a good piece of advice, और इसीलिए मैंने क्या दिया आपको, एक अच्छी सी सलाह दी। थिंक ओवर इट, इसके ऊपर थोड़ा सा सोचो, है ना। The first thing I said was, जो पहली चीज़ जो मैंने की वो क्या थी, don't cry over spilt milk, मतलब जो बीत गया उसके ऊपर पछताना नहीं है, है ना, ये पहली बात थी, है ना। इसका मतलब क्या है, I am already far away from you, मैं क्या हूँ, पहले से ही तुमसे काफ़ी दूर हूँ, फार अवे मतलब बहुत दूर हूँ। You can't catch me again, और अब तुम मुझे फिर से नहीं पकड़ सकते, है ना। Then why make yourself unhappy about it, तो तुम इसको लेकर दुखी क्यों कर रहे हो अपने आप को, है ना। अब तो मुझे पकड़ नहीं सकते ना, एक बार गलती हो गई मुझे छोड़ दिया, है ना, अब इसमें पछताओ मत, दुखी होने की जरूरत नहीं है, ऐसा वो बर्ड समझा रही है। सेकेंडली, और दूसरी चीज़ जो मैं उनने समझाई थी वो क्या थी, how can an ordinary bird, how can an ordinary bird like me have diamonds under his wings. मुझ जैसी, मुझ जैसी कोई ऑर्डिनरी बर्ड मतलब मामूली बर्ड, how can have, उसके पास कैसे हो सकते हैं डायमंड अंडर हिज विंग्स। एक सामान्य सी नॉर्मल सी बर्ड के विंग्स में डायमंड कैसे हो सकते हैं भाई, ये तो एकदम आइडल वर्ड थे, एकदम यूजलेस वर्ड्स मैंने आपके बारे में बोले थे, है ना, आपके लिए बोले थे। Those were just idle words of mine, ये मेरे फालतू के वर्ड थे, है ना। आइडल वर्ड का मतलब था यूजलेस वर्ड, है ना।
It's a mistake to trust such words, ये गलती है कि ऐसे वर्ड्स पर हम क्या करते थे, विश्वास कर लेते हैं कई बार, है ना। Use my bits of advice and be happy, इसलिए क्या करो, use my bits of advice, मेरी एडवाइस का कुछ हिस्सा भी कम से कम यूज करो, एंड बी हैप्पी, और आप क्या हो जाओगे, हैप्पी हो जाओगे। फेयरवेल, फेयरवेल आगे देखो क्या, फेयरवेल का मतलब होता है आपका भला हो, फेयरवेल का मतलब क्या होता है, आपका भला हो। The nobleman watched as the bird flew away, जब बर्ड वहाँ से उड़ के चली गई तो नोबल मैन उसे, उसे देखता ही रह गया। ठीक है स्टूडेंट, तो ये कहानी आपको बहुत ही अच्छी सीख देती है स्टूडेंट कि कोई, कोई बातें कई, कई बार हमको लगता है ना, अरे ऐसा हो करने से ऐसा हो जाएगा, सात दिन में पैसे डबल हो जाएंगे, चौदह दिन में डबल हो जाएंगे, ऐसी ये आइडल वर्ड्स स्टूडेंट, इन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। आपको लोग बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं, और जब आपसे कभी एक बार गलती हो भी जाए तो बार बार पछताना नहीं है, उससे कुछ सीख लेना है और बस आगे बढ़ जाना है। ठीक है, और वही गलती दोबारा नहीं करनी। तो ये स्टोरी आपको कुछ सिखा, सिखाने में यूज़फुल रही होगी स्टूडेंट। तो आपको ये पसंद आया वीडियो लेक्चर तो ज़रूर इसे क्या कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you very much student.